राश्रवादी कॉंग्रेस पार्टी के अध्यक्ष शरत पवार का नागपूर हवाई अड़े पर स्वागत किया गया उन्होंने इस वक्त मिडिया से बात करते हुए कहा कि संसर में ऐसा कोई प्रतिवन नहीं है ऐसा स्पीकर ने कहा है हम देखेंगे कि सही आदेश क्या है अंतिन स्थिती क्या है और फिर तय करेंगे तो ये राज्यसरकार का मामला ऐसा भी शरत पवार ने इस वक्त कहा मुझे रकार अभी तक आज जो स्पीकर सामसर स्टेट्मेंट आया है वो स्टेट्मेंट के मुताविक आईसी फारबंदी वहां नहीं है यह बात उन्होंने कहीं है अभी कल हम मैठे के दीजी में सभी अराज्यसरकी जेता और क्या फाइनन स्टेटी क्या है और देखेंगे और फिर यह एक पर इसमेंट ने कहां कि यह जीस पर दिस्टिक्शन नहीं है हम इसमें नहीं करेंगे ऐसा स्टेट्में उनका आज अग्वार में तो ठीकर देखेंगे कर सच क्या है